हलो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैलल फार्मा विद्विक्रम में दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कुछ इंपोर्टेंट मेडिसिन के बारे में जैसे कि आप घर से बाहर निगलते हैं या किसी यातरा पर जाते हैं तो आपके साथ में कुछ इंपोर्टेंट मेडिसिन जो हैं अपने पास होनी चाहिए जैसे कि सफर के दौरान आपको दस्त होने लगते हैं या पीट में गैस बनने लगते हैं या बुखारा आ जाता है शरीर में दर्द होने लगता है या चक्कर आने लगते हैं पेट में दर्द होने लगता है उल्टियां होने लगती हैं तो ये साली समझ्या होती हैं तो बहाँ पर कौन-कौन सी मैडिशिन्स जो हैं आपको अपने पास जरूर रखनी चाहिए तो अगर हम सबसे पहली मैडिशिन्स की बात करें तो उल्टी या मतली रोगने के लिए जो सबसे अच्छी मैडिशिन्स होती है वो होती है पैरिनॉम और अगर हम बात करें इसके कमपोजिशन के बारे में तो इसमें जो है मैटो कलोपरामाइड होता है वही हम नेक्स्ट बात करें तो ondemmd इस tablets में जो है ondestra होता है और इन दोनों tablets में से कोई एक tablets आपको अपने पास रखनी चाहिए इसके अलावा कुछ हम other medicines की बात करें जैसे कि आपको पेट में समश्या हो जाती है लूज मोशन होने लगते हैं दस्त होने लगते हैं या पेट में दर्द होने लगता है तो आपके पास मैट्रोजल tablets होने चाहिए तो अगर हम बात करें इसके composition के बारे में तो इसमें मैट्रोनिर्डाजॉल 400 mg में होता है और नेक्स चो टैबलेट से वो है नौरफलोक्स लिडाजॉल और लैक्टिक एशिड वेसिलेस होता है तो इस tablets का प्रियोग जो है लूज मोशन हो रहे हो या पेचिस की समस्या हो पेट में दर्द हो रहा हो तो उन condition में इन दोनों tablets में से कोई एक tablets आपके पास होनी चाहिए वहीं हम next medicine की बात करें जैसे की सरीर में दर्द दो रहा हो सिर्दर दो रहा हो या बुखार आ गया हो तो उस इस्तिति के लिए आपके पास जीरो डाल पी टैबलेट्स और इस tablets के composition की बात करें तो इसमें जो है एसिकलोफिनेक और पैरसिटामोल होता है और वहीं हम next tablet की बात करें तो आईबू जैसिक प्लस tablets और अगर हम भात करें इसके composition की बारे में तो इसमें जो है आईबू परोफिन और पैरसिटामोल होता है तो इस tablets का अभी प्रियोग जो है सरीर में दर्दो रहा हो वुखार रहा हो या सिर में दर्दो रहा हो उन condition में इस tablets का प्रियोग किया जाता है तो आप इन दोनों tablets में से कोई एक तरह की tablets को अपने पास रख सकते हैं वहीं हम next medicine की बात करें जैसे कि कभी-कभी क्या होता है कि आपको यात्रा के दौरान जो है चक्कर आने लगते हैं या उल्टियां से महसूस होने लगती हैं तो उस condition में आपके पास vertigan tablets अगर हम बात करें इसके composition के बारे में तो इसमें सिनरजिन होता है और इस tablets का उपयोग उल्टी और चक्कर आने की समश्या से निजात पाने के लिए किया जाता है तो ये tablets भी आपके पास होनी चाहिए वहीं हम next medicine की बात करें जैसे कि क्या होता है सफर के दौरान कभी-कभी पेट में दर्द होने लगता है एंठन सी होने लगती है तो उस इस्तिति में आपके पास जो है मैफटाल इसपास अगर हम बात करें इसके composition के बारे में तो इसमें जो है मैफ़ानमिक एसिड और diceclomine होता है और बात करें next medicine की तो next medicine है वो है cyclopam इस tablets में diceclomine और paracetamol होता है इस tablets का उपयोग जैसे कि पीट में दर्द हो रहा हो या बुखार की condition हो तो इस tablets का उपयोग के जाता है तो इन दोनों tablets में से कोई एक tablets आपके पास होनी चाहिए वहीं हम next medicine की बात करें तो जैसे कि कभी-कभी क्या होता है कि यात्रा के दौरान पीट में जो है acidity होने लगती है गैस बनने लगती है तो उस इस्तिति में आपके पास tablets जो है pentap 40 होनी चाहिए और इस tablets में जो अगर आप composition की बात करें तो इसमें जो है pentaprazole होता है और next to medicine है वो है ranitek और इस tablets में जो है ranitridine होता है इस tablets का उपयोग जो है जैसे कि पीट में acidity हो रही हो गैस बन रही हो तो उन condition में इस tablets का उपयोग किया जाता है तो इन दोनों tablets में से यातरा के समय कुछ important medicines जो होती है जिने हमें अपने पास रखनी चाहिए उन medicines के बारे में जाना तो दोस्तों कोई भी medicines लेने से पहले अपने doctor से सलाह जरूर ले लें तब ही इन medicines का उपयोग करें तो दोस्तों आसा करते हैं आपको हमारे दोरा दी गई जानकारी पसंद आई हो अगर आपको हमारे दोरा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो मिलते हैं next वीडियो में